My dear students, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में चित्रकला से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ेंगे जो आपके BOARD EXAM के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा। इस बार जो है सभी सब्जेक्ट में 20 नंबर के objective type question पूछे जाएंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए हमने जो है चित्रकला से जो है 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया है जो पेपर में बार-बार पूछे ही जाते हैं। तो आइए देखते हैं हम लोग। पहला प्रश्न है, वह कलाकार जिसे चैतन्य सिद्ध कहा जाता है, जिसमें ऑप्शन नंबर है नंदलाल बोस, अवनींद्रनाथ टैगोर, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार और यामिनी राय। ठीक है, तो इसमें जो चैतन्य सिद्ध कलाकार हैं वो क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार हैं, जो बंगाल शैली के चित्रकार हैं। तो objective type question में ऐसे ही आपको सही आंसर पे गोले लगा देना है। ठीक है, तो चैतन्य सिद्ध कलाकार किसे कहा गया है? तो क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार को। ये किस शैली में चित्रकार थे तो पूछा जाता है, तो इस आपको याद रखेंगे ये जो है बंगाल शैली के चित्रकार थे। और ये भी पूछा जाता है कि चैतन्य सिद्ध कलाकार इनको उपाधि किसने दिया था? तो उपाधि दिया था अवनींद्रनाथ टैगोर ने। ठीक है, तो अवनींद्रनाथ टैगोर ने जो ही जो है क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार को चैतन्य सिद्ध का उपाधि दिए थे। ठीक है, तो चित-, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार किस शैली के थे? तो आपको पता होना चाहिए कि ये बंगाल शैली के थे। ठीक है, बंगाल शैली। सेकंड देखेंगे, अमृता शेरगिल का जन्म किस देश में हुआ था? तो अमृता शेरगिल का जन्म, जन्म जो है हंगरी के बुडापेस्ट में हुआ था। ठीक है, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है। और ये आके जो है गोरखपुर में आके रहने लगी और अपने जो है भाई से नहीं ममेरे भाई से आके शादी कर ली। तीसरा देखेंगे, उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी कहाँ है? तो इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी। तो उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी लखनऊ में है। अगर पूछा जाता राष्ट्रीय ललित कला अकादमी तो आप बताते दिल्ली में। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप इसको ध्यान दें। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ऊंट की खाल पर चित्रकारी किस स्थान की विशेषता है? नाथद्वारा, बूंदी, किशनगढ़, बीकानेर। ऊंट की खाल पे जो चित्रकारी की विशेषता है वो बीकानेर शैली है। ये राजस्थान शैली की जो है एक उपशैली है। ठीक है, आगे देखेंगे कि चौर पंचाशिका, चौर पंचाशिका का चित्रण, ये चित्रण है तो इसको चित्रण बना लें कि चौर पंचाशिका का चित्रण कहाँ मिलता है, किस ग्रंथ में या किस शैली में। तो पहले जानेंगे कि चौर पंचाशिका ग्रंथ के लेखक कौन थे। तो चौर पंचाशिका ग्रंथ के लेखक कल्हण थे। ठीक है, बिल्हड़, सॉरी कल्हण नहीं, राजतरंगिणी के लेखक कल्हण है, इसके बिल्हड़ हैं, बिल्हड़।
चंपावती और बिल्हड़, ठीक है। और एक किस शैली में इसकी मिलती हैं? तो चौर पांचाशिका का जो चित्रण है वो मेवाड़ शैली में मिलता है। तो चूंकि मेवाड़ शैली यहाँ पे कुछ नहीं, तो यहाँ पे आप बना लेंगे किसी को मेवाड़ शैली, ठीक है। ऑप्शन में मेवाड़ शैली पे आप लोग क्लिक करेंगे, देखेंगे चित्रित ग्रंथ आयार दानिश, इसको आयार दानिश पढ़ेंगे। चित्रित ग्रंथ आयार दानिश किस प्राचीन भारतीय साहित्य पे आधारित है? तो आपको बता दें, ऑप्शन नंबर पहला रामायण, महाभारत, पंचतंत्र, नल दमयंती। तो जो आयार दानिश है ये पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है, ठीक है। तो पूछा जाएगा किस साहित्य पे आधारित है, तो आप बताएंगे पंचतंत्र। और अगर पूछा जाएगा रजमनामा, तो रजमनामा अगर दिखा दिया होगा तो महाभारत आप लगा लेंगे, ठीक है। पंच आयार दानिश के लिए पंचतंत्र और रजमनामा महाभारत। आगे देखेंगे राजा संसार चंद का नाम किस शैली से जुड़ा जाता है? बूंदी शैली, मेवाड़ शैली, किशनगढ़ शैली, कांगड़ा शैली। तो कांग जो है राजा संसार चंद्र का नाम जो जोड़ा जाता है वो कांगड़ा शैली में आता है। अब कांगड़ा शैली एक पहाड़ी शैली की उपशैली है, ठीक है। अगर कांगड़ा शैली नहीं दिया गया है तो पहाड़ी शैली जरूर दिया होगा। अगला देखें, अजंता की गुफाओं की खोज किसने की? अजंता की गुफाओं की खोज आर्यों ने, राजपूतों ने, अंग्रेजों ने, मुगलों ने। तो अजंता की गुफाओं की खोज अंग्रेजों ने किया था। अगर पूछा है किसने किया था तो लिखेंगे आप रॉबर्ट गिल, ठीक है, याद रखेंगे रॉबर्ट गिल, ये अंग्रेजी व्यक्ति था। और किसने किया था? 1919 में शिकार करते हुए, ठीक है। प्राथमिक रंगों का समूह कौन सा है? लाल, पीला, नारंगी, पीला, लाल, नीला, नारंगी, हरा, बैंगनी, काला, भूरा, सफेद। तो जो प्राथमिक रंग होता है इसको मूल रंग बोलते हैं, इसमें होता है लाल, नीला, पीला, ठीक है। तो पीला, लाल, नीला ऑप्शन नंबर सेकंड वाला जो है ये सही होगा। इस तरह से आप लोग गोला लगा लेंगे, जो राइट आंसर होगा उसी पे गोला लगाना है और दो ऑप्शन को गोला नहीं करना है, नहीं तो आपके वो भी क्वेश्चन के नंबर नहीं जोड़े जाएंगे, ठीक है। किस पेंसिल से खींची गई रेखा सबसे गाढ़ी होती है? तो कौन सी जो पेंसिल सबसे गाढ़ी चलती है? तो four B, two H, H B, two B. तो जो एच बी पेंसिल होती है वो सबसे ज़्यादा गाढ़ी होती है, सबसे ज़्यादा काली चलती है, ठीक है। गाढ़ी अगर लिखे या काली तो एच बी लगाएंगे। आगे देखना है, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण साठ अंश का होता है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। तो साठ साठ साठ, यानी अगर एक त्रिभुज बन जाता है मान लीजिए ऐसे, तो ये भी साठ का होगा, ये भी साठ का होगा, ये भी साठ का होगा, तो साठ त्रिक एक सौ अस्सी, त्रिभुज के तीनों कोण एक सौ अस्सी, तो प्रत्येक कोण साठ अंश के समबाहु त्रिभुज में। पंचमढ़ी कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। तो पंचमढ़ी जो है मध्य प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए।
आगे देखेंगे, दो मुख्य रंगों को मिलाने से कौन सा रंग बनता है? आप पढ़े हैं कि जब दो मुख्य रंग मिलते हैं तो द्वितीयक रंग बनते हैं, ठीक है। दो प्राथमिक रंग मिलके द्वितीयक रंग का निर्माण करते हैं। तो दो मुख्य रंग मिलके कौन सा रंग बनाएंगे? द्वितीयक रंग होते हैं। इसमें आपका हरा, बैंगनी, नारंगी आता है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से लाल रंग का विरोधी, ठीक है, ओस्टवाल्ड चक्र में आमने सामने के रंगों को विरोधी रंग कहते हैं। लाल का विरोधी सफेद, पीला, हरा, नीला, तो लाल का विरोधी हरा। विरोधी रंग बताने के लिए सबसे आसान ट्रिक है, ठीक है, कि तीन प्राथमिक रंग ले लीजिए, लाल, पीला और नीला, ठीक है। इनको ले लेंगे तो इन्हीं से ही जो है आपका विरोधी रंग तैयार होगा। जिसका विरोधी रंग कहना बताना होगा, देखिए यहाँ पे लाल, पीला, यहाँ पे नीला कर दे रहे हैं, तो ठीक है। तो अगर हमें लाल का विरोधी निकालना है तो इसको काट दीजिए, जो बचेगा इसको आप मिला दीजिए, तो नीला पीला क्या मिलके हो जाता है? हरा। तो लाल का विरोधी क्या हो जाएगा? हरा। तो विरोधी रंग निकालना बहुत इजी है। तो जिनका इन्हीं से लाल, पीला, नीला, जिनका विरोधी रंग पूछना होगा उसको आप काट दें, कैंसिल कर दें, और जो बचे हैं उनको जोड़ दीजिए, उनको मिलाने पे जो रंग बनेगा वही उसका विरोधी रंग बन जाएगा। आगे देखें, निहाल चंद किस शैली के चित्रकार हैं? मुगल शैली, जैन शैली, पहाड़ी शैली, राजस्थानी शैली। तो निहाल चंद जो हैं यह राजस्थानी शैली के चित्रकार हैं, लेकिन अगर पूछा जाए राजस्थानी वहाँ ना हो तो राजस्थानी की एक उपशैली होती है जो है किशनगढ़ शैली। क्या है? किशनगढ़ शैली में उसी के चित्रकार हैं। ऑप्शन अगर किशनगढ़ है तो किशनगढ़ लगाएंगे, अगर किशनगढ़ नहीं है तो आपका हो जाएगा राजस्थानी शैली। आगे देखेंगे, किस चित्रकार को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? रामलाल, संसार चंद्र, रविन्द्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस। तो उसमें आपका आंसर हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर। इनको सबसे पहले जो है नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में, ठीक है, सबसे पहले इन्हीं को। आगे देखेंगे, पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो पीले रंग का विरोधी निकालने के लिए आप पीले को काट दीजिए, पीले को काटेंगे तो बचेगा नीला और लाल, और नीला लाल मिला के बैगनी बन जाएगा, तो पीले का विरोधी बैगनी हो जाएगा। तो बैगनी ऑप्शन में है नहीं, तो आप क्या लगाएंगे? तो पीले का विरोधी देख लीजिए। वैसे तो पीला का विरोधी बैगनी रंग होना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन में बैगनी नहीं है तो क्या करेंगे, ओस्टवाल्ड चक्र बना लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक ओस्टवाल्ड चक्र बना लिया है। ओस्टवाल्ड चक्र में आठ कॉलम होते हैं, आठ खाने। इसमें लाल रेड लिखा है, येलो पीला, ग्रीन हरा, ब्लू नीला। आप कैसे करेंगे देखें, ओस्टवाल्ड चक्र में आमने सामने के रंग विरोधी रंग कहलाते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए एक बॉक्स हमने खाली किया है, ये सब प्राथमिक रंग इनको जोड़ेंगे तो लाल और पीला मिला के ऑरेंज हो जाएगा, ठीक है, और पीला हरा मिला के येलो ग्रीन हो जाएगा, वाई जी हो जाएगा येलो ग्रीन, ठीक है, और नीला पीला आसमानी हो जाएगा, नीला और हरा मिलके आसमानी हो जाएगा और लाल और नीला मिलके हो जाएगा बैगनी हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो हमसे क्या पूछा है, पीले का विरोधी, तो पीला के सामने वाला, पीला के सामने आपका देखेंगे नीला है तो पीले के सामने नीला हो जाएगा, तो पीले का विरोधी नीला, ठीक है। अगर नीला नहीं तो बैगनी जरूर होगा, दो में से कोई एक। अब देखेंगे राजस्थानी चित्रकला किस धर्म से संबंधित है, हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म। तो राजस्थानी चित्रकला जो है राजपूतों की चित्रकला होती है और राजपूत हिंदू धर्म से संबंधित होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। भारतीय चित्रकला के छह अंग, जिसको षडांग का नाम देते हैं, ठीक है, ये कामसूत्र के तृतीय सर्ग में पाया जाता है, कामसूत्र की टीका। तो उसी में जो है छह कलाओं का अंग है, कला के छह अंगों के बारे में बताया गया है, जिसमें षडांग है, रूप भेद प्रमाण भाव लावण्य योजना, ठीक है, छह अंग हैं, रूप भेद प्रमाण भाव लावण्य योजना सादृश्य वर्णिका भंग, वर्णिका भंग होता है। तो छह हैं, रूप भेद प्रमाण भाव लावण्य योजना जो है सादृश्य वर्णिका भंग, छह हैं। इसके जो लेखक हैं वो यशोधर पंडित हैं। हरा रंग नेत्रों पे कौन सा प्रभाव डालता है? तो हरा और नीला ये जो है ये शीतल रंग होते हैं, हरा जो है ठंडा प्रभाव डालते हैं, तो हरा रंग जो है आंखों पे ठंडा प्रभाव डालेगा, इसको इसलिए इसको ठंडा रंग बोला जाता है। किस संस्कृति में मुहरें पाई जाती हैं? आदिकालीन, वैदिक कालीन, सिंधु घाटी सभ्यता, मध्यकालीन। तो आपको पता है कि जो मुहरें पाई जाती थी वो सिंधु घाटी सभ्यता में खुदाई के समय मिलती थी, ठीक है। मुहरें ज़्यादातर मुहरें जो है मिट्टी के बने होते थे। कल्पसूत्र की सर्वप्रथम चित्रण किस शैली में है? बौद्ध शैली, जैन शैली, चित्र सिख शैली, बसौली शैली। जो कल्पसूत्र है वैसे तो इस जैन शैली से संबंधित है, इसमें सभी जैन तीर्थंकरों के बारे में बताया गया है, चित्रण हुआ है। और अगर पूछा जाए कि कल्पसूत्र ग्रंथ की रचना किसने की, तो कल्पसूत्र ग्रंथ की रचना जो है भद्रबाहु ने किया था। किसने किया था? भद्रबाहु ने, ठीक है, इसकी रचना। तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आई तो उसको जो है शेयर करें। इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। इसी प्रकार हम लोग जो है पार्ट वन आज इसको किए हैं, जो शेष क्वेश्चन रह गए हैं हम लोग अगले पार्ट में पढ़ेंगे और सभी विषय के जो है board exam से संबंधित आपको मिलते रहेंगे और आप इसकी तैयारी अच्छे से करते रहें और जो है अपना अच्छा प्रदर्शन करें। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.